Hello everyone, welcome back to the channel. और आज मैं आप लोग के लिए एक नया वीडियो लेके आई। इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे हमारे घर में जो भी सामान है उससे किस तरह से rakhi बना सकते हैं। एज rakhi पास आ रहा है तो मैंने सोचा rakhi रिलेटेड क्यों ना एक वीडियो बना लूँ। सो यहाँ पे सबसे पहले जो मैंने rakhi बनाई उसके लिए ये नेट की फैब्रिक मैंने चूज़ की है। आप देखे होंगे मेरे चैनल में काफ़ी जगह ये नेट की फैब्रिक को मैं यूज़ करके कान्हा जी का ड्रेस, झूला, काफ़ी जगहों पे ये चीज़ मैंने यूज़ किया है। इसी तरह आज मैं ये rakhi में भी यही वाला फैब्रिक यूज़ करूँगी। सो, इसका जो लेंथ है वो twenty two and half inch का है एंड जो ब्रेथ है यानी कि जो चौड़ाई है वो टू इंच का है, दो इंच का है। सो, इस तरह से आपको नेक्स्ट जो है एक नीडल एंड थ्रेड लेना है एंड रैंडमली इसको आपको स्टिच करना है। बस इसको हाफ में आपको फोल्ड करनी है जो फैब्रिक है उसको, एंड then इसको आप इस तरह से स्टिच करेंगे रैंडमली। सो आप देखिए लगभग हम लोग एंड की तरफ पहुंच चुके हैं। सो इस तरह से आप नीचे तरफ देख सकते हैं कितना अच्छा फ्लावर सा, मतलब पेटल्स पेटल्स टाइप का होके एक फ्लावर शेप बन रहा है। तो इस तरह से आपको बनानी है। और यहाँ पे मेरा दो लेयर बना है, आप देख सकते हैं फर्स्ट एंड सेकंड वाली। अब जो आपके पास सुई धागा है इस तरह से आप इसको अच्छे से सिक्योर कर लेंगे सो that ये फ्लावर की शेप में आ जाए। अब नेक्स्ट मैं कुछ बिट्स लूँगी, पर्ल्स वगैरह आपके पास जो भी है आप इसको यूज़ कर सकते हैं। Then हम लोग इसके सेंटर पे फ्लावर जो हम लोग ने बनाया है इसके सेंटर में तीन पर्ल लेंगे इस तरह से एंड इसको यहाँ पे सिक्योर कर लेंगे। अब जब आपका पर्ल जो है वो अच्छे से सिक्योर हो जाए, आप कोई भी इस तरह से रिबन पतली वाली या चौड़ी वाली जो भी आपके पास है रिबन है, लेस है जो भी है उसके साथ आप इसको टक कर लेंगे। तो इस तरह से आपको रिक्वायर्ड साइज़ में रिबन को कट कर लेनी है एंड then आपको इस तरह से इसको अच्छे तरह से सिक्योर कर लेना है। तो यहाँ पे हमारा फर्स्ट rakhi जो है वो कंप्लीट हो गया है। I hope आपको ये डिज़ाइन अच्छा लगा होगा। अब हम लोग बढ़ेंगे सेकंड rakhi की तरफ। सो यहाँ पे देख सकते हैं कि कितना अच्छा ये प्यारा सा लुक दे रहा है। Then हम लोग सेकंड वाली rakhi बनाएंगे। उसके लिए मैं यहाँ पे बकरम का शीट ले रही हूँ। अगर आपके पास बकरम का शीट नहीं है तो आप पेपर वगैरह भी ले सकते हैं, कोई फैब्रिक भी ले सकते हैं एंड उसके साथ साथ आप पतली वाली कार्डबोर्ड भी ले सकते हैं। और इसका जो साइज़ है वो one inch by three inch है। Then मैं इसको जो है ऊल के साथ बनाने वाली हूँ तो मैं यहाँ पे ऊल ले रही हूँ। आपके पास ऊल है तो आप ऊल ले सकते हैं, कोई पतली वाली लेस वगैरह ले सकते हैं। एंड इसको स्टिक करने के लिए मैं फैब्रिक ग्लू का यूज़ करूँगी। अगर आपके पास फैब्रिक ग्लू नहीं है तो आप ग्लू गन भी यूज़ कर सकते हैं। सो, इस तरह से आपको सेंटर में रखनी है एंड then इसको रोल करनी है एंड ग्लू के साथ इसको स्टिक कर देना है। सो, इसको इस तरह से स्टिक होने के बाद मैं यहाँ पे इस तरह के स्टोन वाली चेन ले रही हूँ एंड यहाँ पे ग्लू लगा के इसको roll and roll round and round करके हम लोग यहाँ पे स्टिक कर लेंगे इसको। एंड एंड पे जो हमारा ऊल का जो एंड पोर्शन है उसको कट करके वहाँ पे हम लोग नॉट्स लगा लेंगे। तो आप देखिए किस तरह से मैं बना रही हूँ। सो यहाँ पे हमारी सेकंड वाली भी rakhi बन के रेडी हो गई है। अगर आप चाहें तो कोई बड़े पर्ल्स वगैरह भी इस पर इंसर्ट कर सकते हैं। तो मैं इसको बहुत ही सिंपल रखी हूँ। इस तरह से मेरा सेकंड rakhi भी कंप्लीट हो चुका है। सो, यहाँ पे मैं एट the end जो है नॉट्स लगा रही हूँ। इस तरह से आपको करनी है। मैं इस चैनल पर different types of DIYs video, different Indian folk arts painting and different canvas paintings वगैरह का वीडियो बनाती हूँ। अगर आपको इस तरह के कुछ सीखना पसंद है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अब हम लोग थर्ड वाली जो है वो rakhi बनाएंगे। तो इसके लिए हम छोटा सा बकरम की शीट का कट कर लेंगे, यानी कि सर्कल कट कर लेंगे। एंड उसके बाद हम लोग इसको डेकोरेट करना स्टार्ट करेंगे। सो यहाँ पे देख सकते हैं मैं एक सर्कल बनाई, कुछ इस तरह के स्टोन्स वगैरह मेरे पास थे, डिफरेंट शेप्स के थे। आपके पास जो भी शेप्स के हैं उसको आप अरेंज करके एक प्यारी सी rakhi बना सकते हैं। तो आप देखिए कि किस तरह से मैं यहाँ पे बना रही हूँ। सो यहाँ पे छोटा पर्ल हो गया सेंटर में, या फिर एक बड़ा वाला स्टोन हो गया, जो भी आपके पास है उसको आप यूज़ करेंगे।
तो इसका जो साइज़ था थोड़ा सा मैं बड़ा कट कर ली थी बकरम का, तो इसको मैं और थोड़ा छोटा कट कर रही हूँ। ये छोटू सा rakhi बनेगा प्यारा सा। सो इस तरह से मैं दो तरह का एक लीफ शेप का जो है स्टोन यूज़ कर रही हूँ। देन हम लोग इसको फैब्रिक ग्लू के यूज़ से जो है अच्छे से स्टिक कर लेंगे। अब जब हमारा फ्लावर वाला शेप रेडी हो चुका है तो इसको हम लोग जो भी रिबन वगैरह जिसके ऊपर भी आप इसको लगाने वाले हैं, रिबन हो या ऊल के ऊपर, इस तरह से फैब्रिक ग्लू का यूज़ करके इसको स्टिक कर लेंगे। अब मैं थोड़ा और स्टोन्स यूज़ करूँगी साइड में। ये छोटू सा rakhi है, प्यारा सा rakhi. तो इस तरह से आप इस पर स्टोन लगा के इसको कंप्लीट कर सकते हैं। आप चाहे तो और भी कुछ ऐड कर सकते हैं। सो अब बढ़ेंगे हम लोग अपने फोर्थ वाले rakhi के लिए। फोर्थ वाले rakhi के लिए मैं यहाँ पे ये ऊल ले रही हूँ एंड कुछ डिफरेंट डिज़ाइन के जो है मोती वगैरह मैं ले रही हूँ, पर्ल्स ले रही हूँ, आप देख सकते हो। गोल्डन कलर की है, वाइट कलर की है। एक बड़ी वाली मेरे पास मोती थी वाइट कलर की, जो कि मैं यूज़ करूँगी सेंटर पे। तो इसको आप नॉर्मली आपको जितना भी जो भी आपके पास है उसको अरेंज कर सकते हैं। तो मैं फर्स्ट दो पर्ल वाइट वाली ऐड कर रही हूँ, देन एक गोल्डन वाली, देन अगेन वन वाइट वाली, देन फिर से हम लोग गोल्डन वाली लगाएंगे। इस तरह से आपको सीक्वेंस बनानी है, जो भी आपके पास है उसी को लेके ही आप बनाएंगे। तो इस तरह से आपको बनानी है। एंड यहाँ पे हमारा फोर्थ वाले rakhi भी ऑलमोस्ट कंप्लीट हो जाएगा। तो इसी को अब जिस तरह से पहले मैंने जो भी सीक्वेंस बनाए हैं अब इसी को मैं रिपीट करूँगी। एंड then हमारी फोर्थ वाली rakhi कंप्लीट है। ये इजीली आपको हार्डली फाइव मिनट्स लगेगा इसको बनाने के लिए। जो भी आपके पास छोटे मोटे मोती है, कोई माला अगर टूट गया है, उसी चीज़ के मोती को लेके आप इजीली बना सकते हो। एट द एंड आप दोनों साइड में एक एक नॉट लगा लेंगे। एंड यहाँ पे हमारी फोर्थ वाली rakhi भी कंप्लीट हो चुकी है। अब हम लोग चलेंगे फिफ्थ वाले rakhi की तरफ। सो यहाँ पे फिफ्थ वाले rakhi जब मैं बनाऊंगी तो उसके लिए मैं दो सर्कल छोटे छोटे कट की हूँ। ये भी बकरम शीट्स के ही टुकड़े हैं, यानी कि बकरम शीट से ही मैंने सर्कल्स कट किया है। एंड then मैं इस तरह से बॉल चेन यूज़ कर रही हूँ। मैं यहाँ पे कुछ भी और यूज़ नहीं करूँगी, फैब्रिक ग्लू के साथ बस बॉल चेन जो है उसको ही इस तरह से राउंड वे में, सर्कल वे में इसको स्टिक करूँगी। एंड सेंटर पे आपके पास जो भी है, जो आपको बॉल चेन के साथ अच्छा लग रहा होगा छोटा वाला, वो आप सेंटर पोर्शंस पे ऐड कर सकते हो। तो इस तरह से बस आपको राउंड करके पहले बेस के साथ इसको अच्छे से स्टिक कर लेनी है। अब सेंटर पे जो भी आपको अच्छा लगेगा, छोटा वाला स्टोन्स हो या मोती हो, आप उसको ऐड करेंगे। सो मैं यहाँ पे फिर से ऊल का यूज़ कर रही हूँ। एंड देखिए जो मैंने सेकंड वाली सर्कल लगाई थी वो नीचे तरफ में बेस की तरह दे दी हूँ एंड ऊपर इसको मैं स्टिक कर रही हूँ इस तरह से। अब इसको भी थोड़ा सूखने के लिए रख देंगे। लास्ट में हम लोग इस पर भी नॉट्स ऐड कर देंगे। Thank you so much for watching. Please मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you, bye bye.